हेलो दोस्तों, welcome to Abbas mobile official. दोस्तों मेरे पास एक Samsung J7 नेक्स्ट का सेट है और इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसमें कौन सा प्रॉब्लम है। जैसा कि मैं यहाँ पर अगर इसको चार्जिंग को इनपुट करता हूँ, चार्जिंग कनेक्टर को, तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आपको इस तरीके से बैटरी जो है वो इसकी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर बिलीव कर रही है बैटरी, पर इसका जो वो चार्जिंग नहीं हो रहा है। तो जब भी आपके पास कोई ऐसा सेट आए तो इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर इस आप इस तरीके से इस वीडियो को फुल वॉच करते हैं बिना स्किप के तो आपको सही से समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर दूसरा कनेक्टर भी चेंज कर चुका हूँ, यानी चार्जिंग पिन चेंज कर चुका हूँ चार्जर का, फिर भी अभी यहाँ पर हमारा यही बैटरी जो है वो बिलीव कर रहा है यहाँ पर। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाएगा मैं आपको बताता हूँ। जब भी आपके पास कोई ऐसा सेट है तो आपको क्या करना है, ये तो मेरे पास Samsung j7 है, आपके पास और कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन है इस तरीके से जिसकी बैटरी लगती हो, तो यहाँ पर आपको बैटरी रिमूव कर लेना है इसमें। और देखिए यहाँ पर देखिए कार्बन आपको दिख रहा होगा, ये प्लस पॉइंट पर जो है वो यहाँ पर कार्बन दिख रहा है, तो इस कार्बन को जो हम रिमूव कर देंगे। चलिए अब हम इस कार्बन को जो है उसको रिमूव कर देते हैं, इस चिमटे के ज़रिए से इसको रिमूव कर देंगे। इस तरीके से इसको साफ़ कर देंगे तो ये हमारा जो है वो एक एक करके सारा साफ़ हो जाएगा। हमको एक एक करके सारे सबको साफ़ कर देना है। तो हम यहाँ पर अच्छे से इसको साफ़ कर लेते हैं। तो चलिए हम थोड़ा इसको साफ़ कर लेते हैं अच्छे से, एक एक करके सारे को साफ़ कर लेंगे। और उसके बाद फिर क्या करना है वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है, कि आपको क्या करना है। हमारा यहाँ पर ये जो है वो अब आपको क्या करना है, साफ़ करने के बाद आपको इसकी बैटरी की वैल्यू चेक करना है कि इसमें जो वोल्टेज है वो कितना है, बैटरी जो है वो मोबाइल को ओपन कर सकती है या नहीं। तो यहाँ पर हमारा फोर पॉइंट ज़ीरो सिक्स है, जो कि बैटरी में मोबाइल को ओपन करने के लिए थ्री पॉइंट सेवन से ऊपर वोल्टेज होना चाहिए। तो यहाँ पर बैटरी में हमारा परफेक्ट पूरा वोल्टेज है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर जहाँ पर ये बैटरी लगता है, बैटरी कनेक्टर को हमको अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो चलिए हम इसको अच्छे से साफ़ कर ले रहे हैं, ठीक है, हम इसको अच्छे से साफ़ कर ले रहे हैं। इसको आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है। हम इसको थोड़ा अच्छे से साफ़ कर ले रहे हैं। तो हमारा ये अभी इसको अच्छे से साफ़ करना है, साफ़ कर लेते हैं।
आपको भी इस तरीके से साफ़ कर लेना है इसको। यहाँ पर कार्बन आने की वजह से भी इस ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर चुके हैं, बैटरी को भी साफ़ कर चुके हैं और बैटरी कनेक्टर को भी, जहाँ पर ये कनेक्ट बैटरी लगती है उसको भी हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, सेट को यहाँ पर ओपन करके देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये बैटरी हमारा थोड़ा जो है वो ढीला पड़ रहा है, तो हम इसको पीछे से कागज़ के मदद से, इसको कागज़ के ज़रिए से अच्छे से लगा देंगे ताकि ये हमारा जो है वो सही से सेट ओपन हो जाए। और चलिए हमारा यहाँ पर लग चुका है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, दोबारा से यहाँ पर कनेक्टर को लगाएंगे और चेक करके दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा जो है वो बैटरी आ चुका है, पर अब हमारा यहाँ पर बिलिप नहीं कर रहा है। अभी हम थोड़ा वेट कर लें। तो ये देखिए हमारा जो वो चार्जिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस अगर इस तरीके से आप भी करते हैं तो आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर हमारा जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे प्रेस कर दें, इसलिए मैं ऐसे ही रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। अभी चलिए हम सेट को ओपन करके दिखाते हैं। हमारा यहाँ पर सेट जो है वो सेट भी अब ओपन हो रहा है। Thanks for watching this video.
अगर आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।